तो देखो यार बहुत लोगों का क्वेश्चन होता है कि भाई मोबाइल के लिए कोई एडिटिंग एप्लीकेशन बताओ, यानी कि उसमें भाई बहुत ही ज़्यादा हमें फीचर्स देखने को मिल जाए, क्योंकि यार सभी लोगों के पास ना कंप्यूटर या लैपटॉप नहीं होता, तो वो लोग मोबाइल से वीडियो एडिट करते हैं और चाहते हैं कि भाई हम एक अलग लेवल पर वीडियो बना सकें, यानी कि वीडियो की क्वालिटी अच्छी होना चाहिए, वहाँ पर अलग अलग हमें फीचर्स देखने को मिल जाए, जिसकी वजह से भाई अपनी वीडियो को ना हम अपने एक, एक अलग लेवल पर लेके जा सके। तो आपका भाई एक, आपका भाई आपको दो एप्लीकेशन बताएगा जो बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहे हैं और सभी लोग इसका यूज करते हैं। जैसे जो लोग क्रिएटर है ना, जो लोग वीडियो एडिट करते हैं ना, वो लोग इन्हीं दो एप्लीकेशन का यूज करते हैं। तो मैं आपको दो एप्लीकेशन बताऊंगा, दोनों में से किसी भी को आप यूज कर सकते हो, दोनों में वही फीचर्स आपको देखने को मिल जाता है। तो वीडियो अच्छा लगे तो यार वीडियो को लाइक कर देना। और यार देखो इस पर मैं मतलब कि एक एप्लीकेशन को आपको यूज करके दिखाऊंगा और एक एप्लीकेशन को बता दूंगा, उसको आप यूज कर लेना। और यार पूरा फीचर्स इसका नहीं बता पाऊंगा, नहीं तो वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी। अगर आपको पूरा फीचर जानना है ना तो कमेंट कर दो कि भाई इस पर पूरा फुल ट्यूटोरियल बनाओ कि इसको मतलब कैसे यूज किया जाता है, तो मैं उस पर आपको वीडियो बनाकर दिखा दूंगा और पूरा फीचर्स आपको दिखा दूंगा। तो वीडियो बहुत मस्त होने वाला है, वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो। अगर आप भी अपने स्मार्टफोन से एक अच्छे क्वालिटी की वीडियो एडिट करना चाहते हैं तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना। और यार विनर का नाम आप स्क्रीन पर देख सकते हो, इनको मैं पंद्रह सब्सक्राइबर सेंड कर दिया हूं। आप भी वीडियो को कंप्लीट देखो, आपको भी सब्सक्राइबर सेंड कर दूंगा। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड चलिए बात कर लेते हैं कि वो दो कौन से एप्लीकेशन है जिनको हमें यूज करना चाहिए अगर हम मोबाइल से वीडियो एडिट करते हैं ना। तो देखो यार ज़्यादातर इन दोनों एप्लीकेशन के बारे में सभी को पता होगा, और मतलब अगर आप वीडियो एडिट करते हो ना तो, तो आपको पता होगा कि भाई ये सबसे बेस्ट एप्लीकेशन है। और कुछ फीचर्स भी आपको दिखा दूंगा कि कहाँ कहाँ से आप इसके नए नए अपडेट को यानी कि नए नए फीचर्स इसमें ऐड कर सकते हो वीडियो की क्वालिटी को इंप्रूव करने के लिए। देखो एक एप्लीकेशन का नाम है, मैं आपको प्ले स्टोर पर चल कर दिखा देता हूँ। यहाँ पर अगर आप डालेंगे ना काइन मास्टर डालेंगे, पहले एप्लीकेशन का मैं आपको बताता हूँ काइन मास्टर। अब वीडियो को कट करके मत जाना क्योंकि यार इसका फीचर्स भी देख लो कहाँ से आपको इसके नए नए फीचर्स मिलते हैं ना। अगर आप काइन मास्टर प्ले स्टोर से डाउनलोड करोगे तो वहाँ पर होता क्या है ना यार कि वाटर मार्क आता है, यानी कि अगर आप वीडियो एडिट कर लोगे तो वहाँ पर ऊपर दिखाएगा वीडियो में कि काइन मास्टर से ये वाला वीडियो एडिट किया गया है। तो अगर आप प्रो वाला काइन मास्टर डाउनलोड करना चाहते हो तो यूट्यूब पर आप सर्च कर लो कि प्रो वाला काइन मास्टर कैसे डाउनलोड करो करें, तो बहुत लोग वीडियो बनाए हैं, वहां पर आप देखकर प्रो वाला काइन मास्टर डाउनलोड कर सकते हो। और दूसरा एप्लीकेशन हम बात कर लेते हैं, उसका नाम है पावर डायरेक्टर। देखो मैं आपको यहाँ पर डाल देता हूँ पावर डायरेक्टर। दूसरा एप्लीकेशन ये वाला है। अब ये वाला भी अगर आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करते हो तो उसमें वाटर मार्क आता है, और अगर और देखो वाटर मार्क हटाना है ना तो एक महीने का रिचार्ज करवाना पड़ता है, तो एक महीने तक आप इसको यूज कर पाओगे, वाटर मार्क नहीं मिलेगा। और अगर आप प्रो वाला डाउनलोड करना चाहते हो फ्री में तो आप यूट्यूब पर सर्च कर लो, मिल जाएगा। काइन मास्टर का भी, पावर डायरेक्टर का भी। तो मैं काइन मास्टर को यूज करके आपको दिखाता हूँ कि इसमें नए नए फीचर्स कहाँ से मिलते हैं ना। तो देखो यार मैं काइन मास्टर को ओपन कर लिया हूँ, यहाँ पर नए नए फीचर्स आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पर अगर आप ग्रीन स्क्रीन को हटाना चाहो ना भाई बहुत ज़्यादा फीचर्स मिलता है, मैं बता नहीं सकता। यहाँ पर देखो अगर आप प्लस पे क्लिक करते हो, ओपन करके यहाँ प्लस पे क्लिक करोगे ना तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आप यूट्यूब के लिए बनाना चाहते हो तो सोलह रेशियो नाइन सेलेक्ट कीजिए, और अगर आप रील वीडियो बनाना चाहते हैं, इस नए वीडियो टिकटॉक जैसे था उस तरह की वीडियो, तो नाइन रेशियो सोलह और यूट्यूब के लिए सोलह रेशियो नाइन। अगर इंस्टाग्राम के लिए बनाना चाहते हो तो वन रेशियो वन का सिलेक्ट कर लो। अब देखो मैं सोलह रेशियो नाइन का सिलेक्ट किया, यहाँ पर मैं कुछ भी, यहाँ पर कोई भी वीडियो ले लेता हूँ। देखो ओपन कैमरा से मैं ये रिकॉर्ड किया था, इसको ले लेता हूँ। अब देखो इसमें हम फीचर्स कैसे ऐड करेंगे। देखो ये वाला मेरा वीडियो नॉर्मल है ना, मैं वॉइस को कम करके दिखाता हूँ। देखो ये मेरा वीडियो यहाँ पर बिल्कुल ही नॉर्मल चल रहा है, ऐसे ही ये चलता रहेगा ना। तो देखो मैं इसमें फीचर्स को ऐड करके दिखाता हूँ। तो देखो यार मैं वीडियो पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर जो कैंची के नीचे ऑप्शन मिलता है ना क्लिप ग्राफिक, इस पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर देखो बहुत ज़्यादा फीचर्स मिल जाता है वीडियो की क्वालिटी को इंप्रूव करने के लिए। जैसे देखो मैं अगर ये वाला यूज करता हूँ, ज़्यादातर आपने मेरी वीडियो में देखा होगा कि यही वाला मैं यूज करता हूँ ना। तो देखो अगर इसको यूज करता हूँ देखो कैसा इंटरफेस आता है, पहले इस तरह का दिखाएगा, उसके बाद तुम्हारा वीडियो मतलब यहाँ पर देखो मैं कट कर देता हूँ ना तो भाई ज़्यादा बड़ा हो जाएगा और आपको पूरा फीचर्स नहीं दिखा पाऊंगा। देखो मैं ज़्यादातर यही यूज करता हूँ, देखो चालू करके दिखाता हूँ, स्टार्टिंग में कुछ ऐसा दिखाएगा, उसके बाद आपका यही वाला वीडियो ना देखो कुछ ऐसा पोस्टर की तरह बन जाएगा, फिर एक छोटा पोस्टर बन जाएगा इस तरह का। भाई यहाँ पर देखो बहुत ज़्यादा यहाँ पे फीचर्स मिलता है, यही पर नहीं आपको बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर जैसे देखो अगर मैं बीच में कट मार देता हूँ, देखो बीच में दो पार्ट में हो गया। अगर इस पार्ट को मैं यहाँ पर स्क्रॉल करूंगा, देखो ये वाला लगा दूंगा ना, तो देखो यहाँ पर जैसे स्टार्ट होगा ना देखो कुछ इस तरह का फीचर्स देखो ऐसा ऑप्शन हो गया ना। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा फीचर्स मिलता है। अगर आप कहेंगे तो मैं इस पर पूरा फुल वीडियो बना दूंगा और आपको अच्छे से एक्सप्लेन करके बता दूंगा। अब अगर जैसे मान लो फीचर्स डाउनलोड करना चाहो तो थोड़ा सा नीचे आओगे ना तो यहाँ पर देखो ग्राफिक पे क्लिक करोगे, थोड़ा सा नीचे आओगे गेट मोर का ऑप्शन मिलता है, यहाँ से आपको देखो डाउनलोड कर, कर, करने का ऑप्शन मिलता है। तो ये वाला फीचर्स बहुत ज़्यादा मिलता है। तो अगर आपको, अगर आपको पूरा फुल वीडियो चाहिए तो बताओगे तो मैं वीडियो बना दूंगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो यार वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। और यार देखो मैं काइनमास्टर और पावर डायरेक्टर का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में नहीं दे पाऊंगा क्योंकि यार प्रो वाले हैं ना ये प्ले स्टोर पर अवेलेबल नहीं है, इसलिए नहीं दे पाऊंगा। तो आपको यूट्यूब पर सर्च करना, नहीं तो क्रोम ब्राउजर में जाओ और वहाँ से डाउनलोड कर लो। तो आपको डाउनलोड करना बहुत ही ईजी है, यूट्यूब पर सर्च कर लो प्रो वाला काइनमास्टर डाउनलोड कैसे करें, प्रो वाला पावर डायरेक्टर कैसे डाउनलोड करें, तो बहुत सारी वीडियो मिल जाएंगी और वो लोग लिंक भी दे देंगे तो आप डाउनलोड कर सकते हो। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। और चलो मिलते हैं इस इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।